आज हम बनाएंगे kathal ki sabji, जिसे कि चावल रोटी किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को शेयर और लाइक करें।
उसके लिए 5 बड़े साइज़ के प्याज को हम इस तरह स्लाइस में काट लेंगे। एक साइड 5 से 6 बड़ा चम्मच मस्टर्ड ऑयल गरम करने के लिए रखेंगे। ऑयल को हल्का गर्म होने दें। तेल हल्का गर्म होने पे इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा, 1 तेज पत्ता, 2 इंच दालचीनी का डालेंगे। इन्हें मीडियम फ्लेम में थोड़ा सेक लेंगे। अब इसमें 15 से 20 कली लहसुन की बारीक काट के डालेंगे। इसे भी मीडियम फ्लेम में थोड़ा सेकें। अब 3 से 4 हरी मिर्च और 1 इंच अदरक के टुकड़े को पीस कर डालेंगे। मिर्च आप अपने स्वादानुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन प्याज को डाल के मीडियम फ्लेम में ही बीच बीच में चलाते हुए ट्रांसपेरेंट होने तक सेक लेंगे।
ये हमने 1 किलो कटहल लिया था, उसे छिलवा के ये करीब 650-700 ग्राम रह गया है। हमारे यहाँ मार्केट में ही इस तरह छील के और काट के दे देते हैं। अब इसके हम छोटे छोटे पीसेस करेंगे। उसके लिए हाथों पे और चाकू पे अच्छे से सरसों के तेल को लगा लें ताकि ये चिपके ना हाथों में। और इस तरह इसके बीच वाले पोर्शन को निकाल देंगे और छोटे छोटे पीसेस काट लेंगे। साइज़ आप पे डिपेंड करता है कितना बड़ा छोटा करना है। इस तरह सारे कटहल को काट के तैयार कर लें। इस तरह इन्हें काट के अब अच्छे से धो लेंगे।
एक साइड इतनी देर हमारा प्याज भी सीख चुका है। अब इसमें हम कटहल को डालेंगे। इसे डाल के एक बार मिलाएंगे। अब इसमें 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वादानुसार, इन दोनों को भी डाल के अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसे ढक के मीडियम टू हाई फ्लेम में बीच बीच में चलाते हुए सेकेंगे। इस तरह बीच बीच में चलाते हुए इसे सॉफ्ट होने तक सेक लें। आप चाहें तो इसे प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं, पर जो टेस्ट इस तरह कढ़ाई में बनाने से आता है वो प्रेशर कुकर में नहीं आता है। पर अगर आपको जल्दी हो तो आप इसे प्रेशर कुकर में बना सकते हैं। इस स्टेज पे इसमें सारे मसाले डाल दें और 2 से 3 मिनट इसे सेक लें। फिर प्रेशर कुकर में डाल के 2 कप पानी डाल के 1 विसल हाई फ्लेम पे और 3 से 4 whistle low to medium flame में लगा के ये तुरंत तैयार हो जाएगा।
जब ये हाफ कुक्ड हो जाए तो इसमें 2 बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, 1 छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इन्हें भी डाल के अच्छी तरह से मिला लें और फिर से इसे ढक के सेकें।
देखिए अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं, बिल्कुल गल चुके हैं। इसे एक बार हम मिलाएंगे।
अब इसमें 1 छोटा चम्मच गरम मसाला, 1 छोटा चम्मच काला नमक, 1 छोटा चम्मच अमचूर पाउडर, इन सबको डाल के अच्छी तरह से मिला लें। आप चाहें तो इसे इसी तरह सूखा भी रख सकते हैं। इस तरह भी ये चावल के साथ खाने में या फिर रोटी के साथ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। या फिर इसमें पानी डाल के आप ग्रेवी भी बना सकते हैं। ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। पानी डाल के इन्हें हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे और फिर से ढक के इसे हम 5 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में छोड़ देंगे। सब्जी तैयार है, गैस को बंद करें।
kathal ki sabji तैयार है। इसे गरम-गरम चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं।